Hello guys, welcome to channel exam Guruji. उम्मीद करता हूँ कि सभी अच्छे होंगे और आप जिस किसी भी EXAM की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो भी अच्छी चल रही होगी। तो गाइस, स्क्रीन पे जैसे कि आप देख रहे हैं, हम आज डिस्कस करेंगे एक कैंपेन के बारे में जो ट्विटर, ट्विटर पे होने वाली है और 28 दिसंबर 2020 यानी कि सोमवार मंडे के दिन ये 11 बजे सुबह में होगी। ठीक है, और होगी क्यों? CHSL 2018 का जो स्किल टेस्ट रिजल्ट है वो अभी तक नहीं आया है, उसी के रिगार्डिंग हमें ये करनी है। हैशटैग हमारा होगा हैश सी एच एस एल कैपिटल में 2018 underscore skill underscore test underscore result. ठीक है, तो ये जो हैशटैग है इसमें कोई भी मिस्टेक आपको नहीं करनी है, एज इट इज आपको यही लिखना है। ट्विटर पे आप लॉगिन करेंगे और आपको जो भी ट्वीट करना है उसके साथ ये हैशटैग आपको लगाना है। ठीक है, अब ये प्रॉब्लम आई क्यों, मतलब ये मजबूरी आई क्यों कैंपेन करने की, अ, ऐसी क्या मजबूरी आई कि हमें कैंपेन करना पड़ रहा है? तो मजबूरी ये थी कि कुछ आरटीआई लगाई गई थी तो उनसे कोई सेटिस्फैक्ट्री आंसर नहीं मिला, मतलब रिप्लाई नहीं मिला। जैसे कि ये kindly provide the result date of CHSL 2018 skill test held on 26 November and 3 December. As almost all exam result date has been uploaded on website except CHSL skill test result. ठीक है, तो ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो जवाब जो आया जो अमूमन हमें मिलता ही है, ठीक है, CPIO has no information, मतलब कि इस लाइन के अलावा मोस्टली मैं, मैंने भी बहुत सारी आरटीआई डाली है, तो ये लाइन उनकी सबसे मोस्ट फेवरेट लाइन है, CPI has no information या फिर it's not cover under, uh, RTI act this this this. ठीक है, एक और आरटीआई डाली गई थी जिसमें से पूछा गया था कि SSC CHSL 2018 DB date, SSC CHSL 2018 skill test result और फाइनल रिजल्ट। तो उन्होंने फिर ये बताया कि in in reply to your RTI application it is stated that the date of document verification CHSL exam 2018 will be decide after declaration of result of skill test. ठीक है, तो जो डीबी की डेट है वो स्किल टेस्ट के रिजल्ट के बाद देंगे, ये इसमें बोल रहे हैं। अब जब डीबी होना है तो अभी स्किल टेस्ट का तो हमें पता नहीं कि रिजल्ट कब आएगा। रिजल्ट आएगा उसके बाद फिर कहीं डीबी का नोटिफिकेशन निकालेंगे कि भाई आप लोगों का डीबी है, आके डीबी दीजिए। डीबी के बाद फिर फाइनल होगा, फिर ज्वाइनिंग होगी। तो अभी मुझे ऐसा लग रहा है अगर इस तरीके से प्रोसेस चलेगा जैसे हम देख रहे हैं अभी सामने CHSL 18 का नोटिफिकेशन 5 मार्च 2019 को आया, टीयर 1 इसका 1 जुलाई टू 6 जुलाई 2019 को हुआ, टीयर 2 इसका 29 सितंबर 2019 को हुआ। ठीक है, तो इस हिसाब से ये टीयर 3 2019 में ही हो जाना चाहिए था नवंबर में, बट ये 2020 जो अभी कुछ दिन पहले हुआ था स्किल टेस्ट। ठीक, तो अब मुद्दा यही है कि इस तरीके से अगर प्रोसेस चलेगा तो फिर लग रहा है कि ये 2021 भी इसमें चली जाएगी। तो सबको हमें क्या करना है, C H S L two thousand eighteen underscore skill underscore test और रिजल्ट, स्पेलिंग देख लीजिए कैपिटल लेटर में है। ये हैशटैग आपको आ, लेके, ठीक है, नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा ये हैशटैग, ये ही हैशटैग आपको कॉपी करके और ट्विटर पे ट्वीट करना है, ट्रेंड कराना है इसे, ताकि जो हमारी सरकार है उसकी नज़र में ये ट्रेंड आ सके कि कुछ इस तरीके का भी हो रहा है कि SSC CHSL का रिजल्ट रुका हुआ है और ये प्रोसेस कब से चालू है और अभी तक ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा है। तो गाइस मेरी सभी से रिक्वेस्ट है, जो भी C H S L, S S, S S C C H S L के एस्पायरेंट है या फिर सी जी एल के एस्पायरेंट है या फिर किसी और एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते हैं, क्योंकि एक स्टूडेंट का दुख दूसरा स्टूडेंट ही समझ सकता है। और आप आज अपने भाई बहनों की मदद करेंगे तो कल हो सकता है कि आपको अगर किसी चीज़ की मदद ज़रूरत पड़े तो वो करें। जैसे अभी हमने बहुत सारी कैंपेन देखी थी, अभी हुई थी और हमने उसमें हिस्सा भी लिया, ठीक है। जैसे रेलवे का जो एनटीपीसी का EXAM है, ये उसी का एक नतीजा है, ठीक। और इससे पहले जो सीजीएल का भी नहीं हो रहा था कुछ भी, ठीक, तो उसकी भी डेट आ गई, बहुत सारे EXAM हुए, तो ये सब उन्हीं का नतीजा है कैंपेन का। तो सब लोगों से मेरी निवेदन है कि इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और ट्वीट को आ, मतलब एक गैप में करते रहें, कंटिन्यूस ना करें कि कम से कम लगभग उसमें 10 या 15 सेकंड का गैप रखें एक ट्वीट में। उससे ये होगा कि आपकी जो आईडी है वो ब्लॉक नहीं होगी, ठीक है। तो फिर आप भी ट्वीट करें और आपके जो भी आप जिस जिस ग्रुप में हैं तो उस ग्रुप में इस वीडियो के लिंक को ज़रूर शेयर करें। अगर वो किसी ग्रुप में नहीं है तो उन्हें फ़ोन करें कि भाई ट्विटर पे अगर आईडी है तो ट्वीट करें, अगर नहीं आईडी है तो प्लीज़ आईडी को बना लीजिए। आईडी बनाने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी, मुश्किल से एक या दो मिनट लगने हैं। आईडी बना लीजिए और कल, ठीक है, आज 27 तारीख हो गई, तो कल 11 बजे हमें क्या करना है, ट्विटर पे ट्वीट करना है इस हैशटैग के साथ, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, thank you very much.